हेलो दोस्तों, मैं आपका अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ। मेरा नाम है सपना, गणेश मेहंदी आर्ट की तरफ से मैं आपका हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। आज मैं फिर आ गई आपको मेहंदी सिखाने। आज हमारा थर्टी डेज चैलेंज का तीसरा दिन है। तो आज हम basic henna leaves बनाना सीखेंगे, मतलब कि पत्तियाँ। मेहंदी के अंदर पत्तियाँ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो अपन तीन ड्रॉप्स बनाएंगे, फिर उनके अंदर से मेहंदी नहीं निकालना है कोन के अंदर से, बस इसको एक प्रेशर देके ऊपर धकेलना है, मतलब कोन के अंदर से बिल्कुल भी मेहंदी नहीं निकालना है। आप अपने को सिर्फ शेप देना है, ऊपर उसको कर्व कर दीजिए तो आपकी प्रॉपर पत्तियों का शेप बन जाएगा। अगर आप इस तरह से पत्तियों की प्रैक्टिस करेंगे तो आपसे बहुत ही आसानी से पत्तियां बन पाएगी। सबसे पहले हम तीन पत्तियां बनाना सीखेंगे, फिर हम इनको पांच पत्तियां बनाना सीखेंगे। पहले आप इन इन्हें ड्रॉप से बनाना सीखेंगे, उसके बाद इस ये अपने आप ऑटोमेटिकली आपको शेप टू शेप पत्तियों की प्रैक्टिस हो जाएगी और आपसे बिल्कुल अच्छे से पत्तियां बन जाएगी। अब मैं आपको वो वाली पत्तियां बनाना सिखा रही हूँ जो सबसे इम्पॉर्टेंट है मेहंदी के अंदर। पहले सबसे पहले हम ड्रॉप बनाएंगे, उसके बाद उसको ऊपर खींच देंगे, उसे कर्व कर देंगे ताकि वो पत्तियों का शेप बन जाए। अगर आप ड्रॉप की सहायता से पत्तियां बनाएंगे तो आपसे बहुत ही ईजीली और बहुत फिनिशिंग से पत्तियों की डिज़ाइन बन जाएगी। पहले आप ड्रॉप से बनाना सीखना, उसके बाद ऑटोमेटिकली आपका हाथ पत्तियों के शेप में चलेगा। जिस तरह से मैंने पत्तियां बनाई है उस तरह से आप भी बनाना और अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करना। तो ये रहे हमारी पत्तियों की डिज़ाइन। बहुत ही सुंदर लगती है जब ये हम बनाते हैं मेहंदी से, अपने हाथों में बहुत ही सुंदर से लगती है। मैंने इस फर्स्ट डे आपको एक लाइन की प्रैक्टिस करवाई थी, कर्व लाइन की, वो बनानी है। उसके अंदर आपको जहाँ पे एक एक जगह खाली दिख रही है वहाँ पर हमको एक एक पत्तियाँ बनानी है। बहुत ही अच्छे से और आसानी से बन जाएगी, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। उसके बाद हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे। जो मैंने आपको पत्तियाँ सिखाई थी उसको हम तीन पत्तियों के शेप में बनाएंगे। पहले हमने सिर्फ एक ही पत्ती बनाई थी, अब हम इसे तीन शेप में बनाएंगे। पहले आप दो तरफ से लाइन खींच लेना, एक राइट साइड में, एक लेफ्ट साइड में और एक ऊपर, तो आपसे प्रॉपर शेप में पत्तियों का शेप बन जाएगा। और फिर इसे डार्क कर देना। इस तरह से आप पत्ती बनाना सीखे, बहुत ही आसानी से आपको बनानी आ जाएगी। उसके बाद हम एक लेफ़्ट साइड में और एक राइट साइड में पत्तियों का शेप बनाना सीखेंगे। एक कर्व लाइन बनाना, उसके बाद इसे पत्तियों के शेप में बनाना ताकि हमारी पत्तियों की डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से बन पाए।
इसकी प्रैक्टिस आपको बहुत करनी है क्योंकि पत्तियां सबसे इम्पॉर्टेंट होती है मेहंदी की डिज़ाइंस में। इससे डिज़ाइनर मेहंदी बहुत ही सुंदर सी लगती है। आपको मेरी डिज़ाइंस कैसी लगी है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपसे एक नॉर्मल सी पत्तियां बनाना सीख जाओ, उसके बाद आप एक पत्ती नॉर्मल बनाना, उसके बाद एक डिज़ाइन को कर्व करना है। इन पत्तियों को एक गोलाई की शेप में हमको नीचे धकेलना है ताकि ये पत्तियों के आकार में बन जाए। इस तरह से आप प्रैक्टिस करना। अगर ऐसा नहीं हो पाए तो आप अलग पेपर पे प्रैक्टिस करना इसे कर्व बनाने की। पहले एक नॉर्मल पत्ती और फिर इसे पुश करना है, नीचे उसे धकेलना है और गोलाई के आकार में इसे पत्तियों के शेप में बनाना है। इस तरह से मैं आपको जूम करके बता रही हूँ। इस तरह से आप बनाना पत्तियों का शेप, तो आपसे बहुत अच्छे से और आसानी से बन जाएगा। तो इस तरह से आप डिज़ाइंस की प्रैक्टिस करना, बहुत आसानी से और बहुत अच्छे से आपसे बन पाएगी। और एक लाइन खींचना है आपको, उसके बाद आपको इस डिज़ाइन की प्रैक्टिस करना क्योंकि ये बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। पत्तियों की सारी डिज़ाइन सबसे इम्पॉर्टेंट है क्योंकि हमें मेहंदी में बहुत ही ज़्यादा काम आती है पत्तियों की डिज़ाइंस। तो इसकी प्रैक्टिस आप जितनी हो उतनी अच्छे से प्रैक्टिस करना। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you, bye bye.